Hello everyone, welcome back to Martina's activity. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे हो, मैं भी अच्छी हूँ। Good morning. अभी सेवन थर्टी हो रही है, बेटी स्कूल चली गई, उसे स्कूल भेज दी, उसके डैडी ले गए और मैं लग गई अपने कामों में एज़ यूजुअल जो डेली के काम रहते हैं। सबसे पहला बेड सेटल करना, देन झाड़ू लगाना एंड इसके बाद लगाऊंगी पोछा। मीन्स काफ़ी वक्त लग जाता है, बहुत बड़ा सा स्पेस है तो करते करते वक्त लग जाता है। तो बहुत ज़्यादा गर्मी है, मैं काम कर रही हूँ और पूरा पसीना से एकदम भीग जा रही हूँ, इतनी गर्मी है। तो आप लोगों का मॉर्निंग रूटीन कैसा रहता बताना। आप लोग भी क्या सुबह ही झाड़ू पोछा वगैरह कर लेते हो या फिर ड्यूरिंग the day time करते हो? बहुत कोई जैसे होते हैं ना कि लंच वंच बनाने के बाद पोछा वगैरह लगाते हैं, बट मुझे यही टाइम ज़्यादा अच्छा लगता है करने में। हाँ, बेटी जब छुट्टियों में रहती है तो मेरा काम का रूटीन थोड़ा अपसेट डाउन हो जाता है कि उठने में थोड़ा लेट हो जाता है। सभी को अच्छा लगता है थोड़ा <laughs> वक्त लेकर सोने में, तो मैं भी थोड़ा लेज़ी सा हूँ, मुझे भी वही हो जाती है। जब सब सो के रहते हैं तो अकेले उठ के काम करने का मन नहीं होता है। अभी बेटी स्कूल जा मीन्स गई है तो सुबह उठना पड़ता है तो सब काम भी हो जाता है। उसके बाद ब्रश कर ली, देखिए मैं नहा के एकदम फ्रेश हो गई और यहाँ पे फ़िश निकाल के रखी है, आज मैं ये बनाऊँगी। तो हस्बैंड भी आ गए, सब करते कराते। और यहाँ पे आज बेटी को टिफ़िन में वेजिटेबल पराठा दी, तो अपने लिए भी स्टफिंग्स रखी थी, तो सोची हस्बैंड और मैं अब ब्रेकफास्ट कर लूँ। ये बहुत अच्छा लगता है, इसका रेसिपी मैं शेयर की हूँ आप लोगों से, तो आज उसी तरीके से ही बनाई हूँ। तो बहुत पसंद लगा था उस दिन बेटी को, तो बोल रही थी एक दिन मम्मी टिफ़िन में बना के देना। आप लोग भी इसी तरीके से अपनी बेटी के लिए मीन्स बच्चे के लिए टिफ़िन बॉक्स या हस्बैंड का लंच बॉक्स में ये दे सकते हो। This is very good, very healthy and बहुत देर तक स्टमक फुल भी रहती है। तो चलिए ब्रेकफास्ट भी हो गया। अब यहाँ पे आ गए मैं कुकिंग करने के लिए। आज फ़िश करी बनाऊंगी डांटा देकर। मेरे घर पे डांटा, मछली, आलू सभी को बहुत पसंद है एक्सेप्ट my daughter. ये कतला फ़िश है तो आज कतला फ़िश बनाऊंगी। तो आप लोग कौन-कौन कतला फ़िश पसंद करते हो कमेंट करना, बताना मुझे। मुझे तो हर फ़िश पसंद है, I am a fish lover. मुझे मीट वगैरह से फ़िश ज़्यादा पसंद है, मुझे और मेरी छोटी वाली बहन को। And my daughter she is not a fish lover. उसे फ़िश का स्मेल आने से ही उसको बहुत अजीब अजीब होने लगता है, पता नहीं क्यों। एक दो फ़िश है जो वो खाती है एंड that's it. Prawn खाती है, उसको यही सब पसंद है।
बिलीव कीजिए, गर्मियों में ना किचन में आने का मन ही नहीं होता, एकदम मन नहीं होता। मेरा तो मन होता है सुबह सुबह उठ के एक हांडी कुछ भी बना दो तो पूरा दिन यही खाते रहो सब कोई। बट ये पॉसिबल नहीं होता है ना। सुबह उठो, सबसे पहले मॉर्निंग के लिए ब्रेकफास्ट रेडी करो, किचन में जाओ। अगर भी आप रेडीमेड ब्रेकफास्ट कुछ खा लो, बट चाय बनाओ, वही तो गैस के सामने जाना पड़ेगा। बच्चे के लिए टिफ़िन बनाओ। हम माओ का यही होता है। पहले जब मम्मी बोलती थी, करती थी ना, तो उतना फील नहीं कर पाते थे। हाँ बोलती है, गर्मी है, ये है, बट अभी जब खुद करना पड़ता है ना, तो अब समझ में आता है रियली मम्मी क्या बोलती थी। अब वो रियलाइज़ होता है कि हाँ मम्मी भी सही बोलती थी, गर्मियों में कितनी परेशानी हो जाती है भागा दौड़ी में। एंड यही सब तो है। एक माँ बनने के बाद ही एक अपना माँ वाला फीलिंग्स याद आता है कि मीन्स मेरी मम्मी क्या बोलती थी, हम परेशान क्यों हो जाते थे, इरिटेट हो जाते थे मम्मी के बातों से। तो अब वो रियलाइज़ करती हूँ कि मम्मी कुछ गलत नहीं बोलती थी। सही में एक बच्चे के लिए एक पेरेंट्स लोग को कितना कुछ करना पड़ता है, कितना कुछ। जैसे हम ही लोग का रूटीन देखिए, अभी हस्बैंड का ड्यूटी शिफ्ट थोड़ा चेंजेस है बोल के वो छोड़ भी देते, लेकर भी आ जाते, वरना मुझे ही कुकिंग करके दौड़ना पड़ता। और ये देखिए, ये बेटी के लिए बनाई हूँ egg curry, egg and potato curry. As usual आप लोगों को पता है सभी को, जो मेरे व्लॉग्स देखते हो वो फ़िश नहीं खाती है। एंड पपाया कट कर चुकी हूँ मैं रेगुलरली। मैं कल भी अपने वीडियो में बोली थी, अपने व्लॉग में आज भी बोल रही हूँ, समर में most of the time 99% we try papaya, watermelon, ये सब मीन्स अपने डाइट में, अपने डेली रूटीन में थोड़ा सा इंक्लूड करना, because this is very good. ये हमें बहुत डिहाइड्रेट रखता है, बहुत अच्छा रहता है गर्मियों में जितना खाना, फ्रूट सैलड वगैरह बहुत बहुत अच्छा रहता है, बहुत। तो चलिए, काम तो सब हो गया, बस अब बर्तन धोकर किचन काउंटर क्लीन करना है, उसके बाद नहाऊंगी, नहा के फ्रेश हो जाओ, फिर मिलती हूँ बाद में।
गुड इवनिंग एवरीवन। थोड़ा सो की थी लंच के बाद, अभी उठी हूँ। यहाँ पे अजान भी हो रहा है, इवनिंग हो गया है और चाय चढ़ाने आई हूँ। यहाँ पे मैं दूध रेडी की, देखिए।
चाय चढ़ाऊंगी, थोड़ा कुछ फ्राई खाने का मन हो रहा है, देखते हैं क्या बनाते हैं, लेट्स सी। चलिए कुछ बनाऊं फ्राई फ्राई आइटम, पहले चाय चढ़ा दूँ।
सोची थी कुछ फ्राइज़ बनाऊंगी बट गर्मी के वजह से अवॉइड की, नहीं बनाई। बिस्किट के संग ही चाय ले लूँगी। तो चलिए चाय बन गया है, चाय पी लूँ। थोड़ा मार्केट जाने का भी इरादा है, खिदरपुर मार्केट जाऊंगी, कुछ सामान ख़रीदना है, तो इसीलिए कुछ फ्राइज़ भी नहीं खाई कि बाहर निकलने से तो कुछ खा ही लेते कभी से भी, जैसे पुचका हुआ या कुछ पकौड़िया या एनीथिंग, तो इसीलिए अवॉइड किया। हस्बैंड बोले नहीं कुछ बनाओ मत।
पनीर फ्रेश होगा ना भैया?
तो चलिए मैं आ गई मार्केट, कुछ ग्रोसरी सामान लेना था तो ले लूँ, उसके बाद घर चलूँगी। गर्मी बहुत है, बाहर भी ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा, बहुत क्राउडेड रहती है मार्केट एरिया। तब मैं घर आ गई, फ्रेश होकर टेरेस पे आकर बैठी हूँ मैं और husband. And normally every day बेटी को पढ़ाना रहता है, तो आज तो बेटी खुद ही पढ़ ली कि वो मैं थी नहीं घर पे, तो थोड़ा वक्त मिल गया, टेरेस पे आकर बैठी हूँ। तो चलिए हम लोगों का हंसी मजाक तो होते रहेगा। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा बताना, एंजॉय करना। अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक कमेंट शेयर करना। जो नए हो मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर दो, जो फेसबुक से देख रहे हो प्लीज़ फॉलो करना। डू सपोर्ट मी गाइस, मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए दिन नए वीडियो के साथ। टेक केयर, टाटा।